Lallantop चुनाव यात्रा पावर्ड बाय मंगलदीप। प्रार्थना की महक प्रार्थना के बाद भी।
प्रार्थना की महक प्रार्थना के बाद भी।
निशंभ शुंभ गर्जनी प्रचंड मुंड खंडनी बने रणे प्रकाशनी भजामी विंध्यावासिनी।
डोटासरा जी की तरह उनके भी भाषण को लोग फटकारे कहने लग गए। तो आप भाषण देते हो या फटकारे देते हो?
हैंग लोग के साथ हिंदी मत बोलो, थे मारवाड़ी बोलो, हक ज्यादा हकरा लागो। एक बार मारवाड़ी फटकार ठोक दो।
जल शक्ति मंत्री, 10 साल से सांसद Gajendra Singh शेखावत के खिलाफ Jodhpur के लोग आपको वोट क्यों दें?
दस साल में शिखर रो बेटो आवरो और आटे ज्यादा नील न्याल नहीं करिया तो Jodhpur जनता को अपील करूंगा आप खुदरे बेटा ना जमान देख लो एक बार।
क्या वो Jodhpur के बेटे नहीं है?
सवाल ही नहीं।
तो वैभव गहलोत बाहरी है कि नहीं है बाहरी सिरोही, सिरोही के लिए?
अब तो राजपूत वोट मैं लूंगा भाई, उनको काहे का मिलेगा, उन्होंने क्या न्याल किया है।
तो जब कॉलोनी में आप पानी नहीं पहुंचा पाए तो Jodhpur है, वहां कैसे पानी पहुंचाएंगे? जल शक्ति मंत्री नहर नहीं ला पाए तो आप अगर जीत गए तो आप कहां से ले आएंगे, सांसद कहां से ले आएगा?
मने थे पांच दिन आज जल शक्ति मंत्री दिला दो, पांच दिन में नहर नहीं लाऊं तो मैंने करण सिंह मत पांच दिन ही राहुल जी नाराज वो भले सोनिया जी नाराज वो, बजट में ठोक दूं हटे।
पायलट कैंप के नेता थे अशोक गहलोत, नहीं चाहते थे यहां से चुनाव लड़े, इस बार पता नहीं कैसे जुगाड़ बैठाया। ये
वो तो आज लगावे फल के पांच साल पचे मिले, दस साल पचे मिले, चालीस साल पचे मिले, फल कोई पौधो लगा दे तो फल मिले, या तो पौधे को लगाए। ये आई I T I am कहां से पैदा हुए, कहां से पैदा हुए? तुमने पैदा किए क्या? आप टैक्स दे के आए हो क्या? आप तो खुद घर में चाय बनाते आए हो, तो चाय बनाने वाला का बेटा इतना बकवास कर रहा देश में। ये सड़कें बनाई तो श्वास ऑक्सीजन भी उन्हीं की है, फिर तो ये ऑक्सीजन पर ले रहे हैं आप में, ये किसकी? उनकी है, कह दो उनकी है।
Karan Singh Uchiyarda, ये नाम Rajasthan के बाहर के लोगों के लिए थोड़ा नया हो सकता है, लेकिन बीते कुछ दिनों से Rajasthan में और खासकर के पश्चिमी Rajasthan के इलाके में चर्चित है। चर्चित इसलिए है क्योंकि मोदी सरकार में केंद्रीय जल शक्ति मंत्री Gajendra Singh शेखावत के खिलाफ Jodhpur सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं, कांग्रेस का टिकट मिला है और चुनाव ऐसा कहा जा रहा है कि अच्छा खासा लड़ रहे हैं। क्या है गजेंद्र, <clears throat> Gajendra Singh शेखावत के खिलाफ चुनाव लड़ने की कहानी, टिकट कैसे मिला, एक बिजनेसमैन वो राजनीति में कैसे आए और इनके नाम के पीछे जो एक उचियारड़ा शब्द है वो कहाँ से आता है, ये भी थोड़ा सुनने में दिलचस्प है। ये क्या है उचियारड़ा जो आपके नाम में लगा हुआ है?
उचियारड़ा मेरे गांव का नाम है।
जी,
महाराजा मान सिंह जी के समय जयपुर की फौज ने Jodhpur पे हमला कर लिया था। मेरे दादाजी जिसके आठवीं आठवीं पीढ़ी का मैं बेटा हूं, वो किलेदार थे। सारी फौज अहमदाबाद लड़ाई लड़ने गई हुई थी। पीछे से जयपुर की फौज ने हमला कर दिया। उसने ताबड़तोड़ उसका जवाब दिया, मुंह तोड़ जवाब दिया मेरे दादाजी के नेतृत्व में। फिर दादाजी को आधा राज ऑफर किया गया मारवाड़ का, कि आधा राज ले लो।
क्या नाम था उनका?
दुर्गादास खींची नाम था।
तो वो आपके दादा या फिर और?
मेरे आठवीं आठवीं पीढ़ी के दादा, रियल आठवीं पीढ़ी के दादा, मैं उसके नव नवी पीढ़ी में हूं।
अच्छा, आठवीं पीढ़ी के दादा जी।
उनको आधा राज ऑफर किया गया। उन्होंने जवाब दिया कि जब तक दुर्गादास खींची के धड़ पे सिर है तुम इसके अंदर नहीं घुस सकते। और अल्टीमेटली उसको नहीं घुसने दिया, वो वहाँ काम आए। आज भी बारह फुट की छतरी Jodhpur फोर्ट के बाहर बनी हुई है। उन्हीं के बेटे को ये गांव मिला जागीरी में, उसका नाम उचियारड़ा है। तभी तो लड़ रहा हूं, बाकी इस जमाने में कौन लड़े इस ईडी से फीडी से, उनके उन्हीं का खून मेरे में दौड़ रहा है। तभी लोग कह रहे डर नहीं लगता, कहाँ का डर लगे। जिसने मारवाड़ का आधा राज ठुकरा दिया, उसका बेटा आज लोकतंत्र को बचाने के लिए क्या डरेगा।
अब जब मैं Jodhpur आ रहा था तो बहुत सारे लोगों ने कहा भैया उनसे पूछिएगा कि वो डोटासरा जी की तरह उनके भी भाषण को लोग फटकारे कहने लग गए, तो आप भाषण देते हो या फटकारे देते हो?
<laughs> फटकारे तो लोगों लोगों ने कह दिए होंगे, बट भाषण तो मैं पहले से देता हूँ और ऐसा नहीं है कि भाषण आज से दे रहा हूँ, पर चूंकि आपके लोगों के नज़रों में, मीडिया की नज़रों में तभी आता है जब आदमी के पास कुछ बोलने को उसके पीछे नाम जुड़ता है। अदरवाइज जिस शख्स से आप इंटरव्यू ले रहे हो उस शख्स का वो नाम है जिसने आज़ाद हिंदुस्तान में ईडब्ल्यूएस आरक्षण दिलाया है। आज ईडब्ल्यूएस आरक्षण टेन परसेंट जो मिला है उसकी पहली आवाज़ किसी ने उठाई है तो हमने उठाई है।
अच्छा।
हाँ, उसको उठाने के बाद इनकम टैक्स से छापे हमने झेले, हमने रेड हमने झेली है, हमने परिवर्तन यात्रा उस समय नाइन्टी दो हज़ार एक में जब वसुंधरा राजे लेके आई थी उसको हमने तीन दिन तक मंच पर नहीं चढ़ने दिया। अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री को बोलने से रोका। तो ये वर्तमान जो हमारे सांसद महोदय है, ये तो उस ईडब्ल्यूएस आरक्षण के खिलाफ हमारे जूत लगाने वाले लोगों में थे। मेरे देवी सिंह भाटी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष थे उसके, मैं उसका यूथ विंग का प्रेसिडेंट था। तो फटकारे तो उस समय भी चलते थे, पर वो चूंकि एक एक आवाज़ नहीं थी। आज कांग्रेस का पार्टी का टिकट है तो फटकारे आप लोगों को दिख रहे हैं। बाकी उस समय लाख की भीड़ करना तो मेरे लिए नॉर्मल सी बात थी। तीस जगह तो लाख लाख की भीड़ करी थी हम उस समय, तीस थर्टी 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 लोकेशन पे। तभी तो ये इतना बड़ा मुद्दा बना, फिर आयोग बना और आयोग के बाद अल्टीमेटली आरक्षण मिला।
तो जब ये कांग्रेस की टिकट की बात हो रही थी, इस सीट पर चुनाव की बात हो रही थी, तो पिछली बार वैभव गहलोत यहाँ से अशोक गहलोत जी के बेटे चुनाव लड़े और वो बड़ी अच्छी खासी संख्या से हार गए। तो शुरू में लोगों को लगा जब आपका नाम अनाउंस हुआ तो कहा कि ये तो केंद्रीय मंत्री हैं और ये एकदम से नए आदमी को टिकट दे दिया जो कभी चुनाव नहीं लड़े हैं। तो आपको भी क्या कभी लगा था क्या कि Gajendra Singh शेखावत के खिलाफ टिकट देके कांग्रेस ने आपको फंसाया?
आप फंसाने की बात कह रहे हो?
हाँ।
अगर आप सौ लो, एक हजार लोगों को पूछ लो कि Gajendra Singh के खिलाफ सबसे बेस्ट टिकट किसका हो सकता था, हजार में से नौ सौ निन्यानवे नहीं कह दे कि सिर्फ करण सिंह, तो मैं राजनीति छोड़ दूं। क्या बात करूं, मैं तो दो हज़ार नौ में मैं ही कैंडिडेट था, जिससे हम राजनीति करते थे उसमें Gajendra Singh शेखावत का नाम ही नहीं था। ये भारतीय जनता पार्टी में चले गए, हम हम सामाजिक न्याय मंच था वो जो आरक्षण दिलाने वाला थिंग, हम कांग्रेस में आ गए। कांग्रेस पार्टी का दो हज़ार नौ में मैंने टिकट मांगा, दो हज़ार चौदह में टिकट मांगा, दो हज़ार उन्नीस में टिकट मांगा, दो हज़ार चौबीस में टिकट मांगा। तो टिकट मैंने चारों लोकसभा में मांगे, पार्टी ने अब मेरे को रिकॉग्निशन दिया है दिया है। बाकी मैं ये नहीं कहता कि मैं ही मतलब मुंह से कि मैं ही कैंडिडेट, बट इसको अच्छी टक्कर पब्लिक ये कहती है हजार में से हजार आदमी के साथ सबसे तगड़ा कैंडिडेट अब की बार पार्टी ने दिया है।
तो पंद्रह साल कैसे लग गए आपको टिकट मिलने में? मतलब
कुछ भगवान प्रभु श्री राम की भी कृपा होनी चाहिए। इस सृष्टि में कोई आदमी देता है ना, एक श्वास भी लेता है ना, वो प्रभु श्री राम के बिना मर्जी के नहीं ले सकता। तो हो सकता है मेरे कर्मों में अभी लिखा था फाइट करना, जब देश में अटकाव है, लोकतंत्र को खतरा है, ये लोग धार नहीं रहे हैं, तभी इनको किसी दुर्गादास खींची की औलाद की आवश्यकता होगी, तभी आया हूँ। बाकी अब कौन लड़े इनके सामने, बोलते डर लगता है।
लोगों ने ये भी कहा कि पिछली बार वैभव गहलोत चुनाव हार गए थे तो इस वजह से अशोक गहलोत इस बार इनको दे दिए Jodhpur, बेटे को लड़वा दिए सिरोही कि वहां से क्या पता कुछ बात बन जाए, ये थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है।
ये सीट माली के लिए वैसे मुश्किल है, मैं बताऊं आपको, ये सीट राजपूत के लिए ज़्यादा फिट है।
अच्छा
राजपूत यहाँ तीन लाख नब्बे हज़ार वोट है, तो इतने बड़े वोट बैंक का राजपूत कम्युनिटी के होना, तो सामने जब आजकल कास्टिज्म सब में है, हाँ है, है ही हंड्रेड परसेंट है।
है
एक कास्ट का आदमी होता तो वोट नहीं देता।
चलिए कोई ईमानदार ऐसे ये तो कह दिए आप, नहीं तो वरना सब कहते हैं हम तो विकास पे लड़ रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, मैं कास्ट पे नहीं लड़ रहा, मैं कह रहा हूं ये अगर एक आदमी को टिकट मिलता है तो कास्ट एकजुट होके उसको वोट दे देती है।
तो यहाँ तो दोनों कैंडिडेट एक ही कास्ट के हैं।
अब तो राजपूत वोट मैं लूंगा भाई, उनको काहे का मिलेगा, उन्होंने क्या न्याय किया है भाई। जब आरक्षण वास्ते मैं लड़ी हूं, लट मैं खाया हूं, इनके तो छापा मैं झेलिया हूं, वसुंधरा जी ने तीन दिन तक मंच माते मैं नहीं चढ़ने दिया हूं, Gajendra Singh जी जूत मैं खाया हूं, ये Gajendra Singh जी राजपूत आरक्षण वास्ते, तो मेरी कम्युनिटी उनको वोट कैसे दे सकती है?
आप फ्लो फ्लो में मारवाड़ी में चले जाते हैं।
मारवाड़ी में थोड़ा कहीं बोलता बोलता भूल जाऊंगा, हिंदी बोलनी चाहिए मारवाड़ी बोलनी चाहिए।
हाँ,
मने लगे अट गई हैंग लोग कैसा थे हिंदी मत बोलो, थे मारवाड़ी बोलो हक ज्यादा हकरा लागो, जन एक बार मारवाड़ी फटकार ठोक दो।
हाँ, तो ये बताइए टिकट कैसे मिला, थोड़े अंदर की कहानी बताइए। अशोक गहलोत आपको, मुझे जो बताया गया कि पायलट कैंप के नेता थे, अशोक गहलोत नहीं चाहते थे यहाँ से चुनाव लड़े, इस बार पता नहीं कैसे जुगाड़ बैठाया, ये जरा आप Karan Singh Uchiyarda से पूछिएगा, टिकट मिला कैसे?
अशोक गहलोत साहब ही मेरे को कांग्रेस में लेके आए, मैं कोई कांग्रेसी नहीं था। 2007 में मैंने कांग्रेस ज्वाइन किया है, तो मेरे को चला करके दिल्ली बुला के और कांग्रेस ज्वाइन करने के लिए बोला, तब मैंने ज्वाइन की है। और सचिन पायलट जी 2014 में जब आए प्रदेश अध्यक्ष बन के 13 में, तो उन्होंने मेरे को प्रदेश कांग्रेस कमेटी का सेक्रेटरी बनाया। मैंने उसके अंडर में काम किया, उनके साथ रह के काम किया। तो अभी तो वर्तमान परिस्थिति यह है कि अशोक जी का तो बेटा बन के, सचिन जी का भाई बन के काम किया, तो एक ने भाई माना, एक ने बेटा माना, टिकट दे दिया दोनों मिलके।
तो आपका थोड़ा सा जो दिल यहाँ के बाहर के लोग हैं उनको थोड़ा अपने बैकग्राउंड के बारे में बताएंगे। आप बिजनेसमैन हैं और आपकी कोई बड़ी कंपनी है?
आज के दिन तो भगवान की बड़ी कृपा है, बट मैंने मेरा कैरियर एक नर्सिंग ग्रेड टू जिसको कंपाउंडर कहता है उससे शुरुआत करी है। बारह जुलाई नब्बे को जालोर डिस्ट्रिक्ट के सायला गांव में मैंने ड्यूटी ज्वाइन करी थी, पर मेरा मन नहीं था नौकरी करना, मन मान्य को नहीं, तो मैंने हाँ मान्य को नहीं, तो मैं दो साल मैं इस्तीफा दे दियो और फिर मैं आ गया बिजनेस में।
मान्या कोनी।
तो भगवती की बड़े बड़ी कृपा रही है कि हमारे वास्ते तो एक पत्थर पे फूल उगे ना, ऐसी स्थिति बनी। क्योंकि मेरा बैकग्राउंड भी कोई बिजनेस कम्युनिटी का है नहीं, हम तो राजपूत ठाकुर लोग हैं, तो लड़ाई लड़ाई में ज़िंदगी हमारे बाप दादों की गई है। तो अब हो गया बिजनेस, अब तो फिर बाद में तो हमने अच्छा काम किया है, रियल एस्टेट में मेरा काम है, होटल भी है मेरे, तो ठीक है।
आपने बिल्डिंगें बनाई, कॉलोनीज बनाई,
कॉलोनी, बिल्डिंग्स, मॉल, सब काम काम तो सब सेक्टर में हमने किया है।
एक मैं वीडियो देख रहा था, उसमें कह रहे थे कि आपने जो कॉलोनी बनाई उसमें पानी नहीं आ रहा है, तो जब कॉलोनी में आप पानी नहीं पहुंचा पाए तो ये जो Jodhpur है वहां कैसे पानी पहुंचाएंगे, ऐसा Gajendra Singh के समर्थकों ने आरोप लगाया।
पानी पहुंचाने के लिए मेरे पास में पावर नहीं है। अगर मैं एमपी बन के पानी नहीं पहुंचा पाऊँ और पछे मैं अगर पीएचडी मंत्री बन जाऊं और पछे पानी नहीं पहुंचा पाऊं तो पछे कहीं पहुंचा। मैं लोग पब्लिक ने पूछी हो, मैं मैंने आज एमपी बना दे, एमपी बना मैंने जल शक्ति मंत्री बना दे और पछे मैं पानी नहीं पहुंचाऊं। जने दोष है कि कोई बिजनेसमैन बापड़ो आपरी कॉलोनी बनावे, कॉलोनी में पानी नहीं पहुंचे, की कॉलोनी पानी किसी कॉलोनी में पानी नहीं पहुंची हो। अरे कॉलोनी पहुंची तो टाउनशिप पॉलिसी के तहत पानी मिलेगा। मैं लाड साहब थोड़ी हूं कि मैं हमारी कॉलोनी में पानी ले जाऊं, पानी सरकार दे ले जाए। अगर मैं वहां कोई रुपया खाया हुआ, जो मैंने वहां साथ एग्रीमेंट करियो, एग्रीमेंट अनुसार काम नहीं करियो हुए, और ये सब ब्लैकमेलर है जो करने वाले हैं, मैं दावा कर सकता हूं कि वो ब्लैकमेलर है। 2001 की ये कल राजस्थान पत्रिका में छापा इन्होंने हाफ पेज न्यूज, उसी को पत्रिका ने वापस दूसरे दिन दूसरे तरीके से छापा। मैं तो कॉलोनी ने एज इट इज तैयार कर 2007 में दे चुका हूं और 2010 में सत्तर लाख रुपया सोसाइटी ने देके सोसाइटी को सुपुर्द कर दी। उस सोसाइटी का 2010 की न्यूज 2024 में छपती है, तो इतना दिन के पेपर बंद आ गए। अगर कॉलोनी में सुविधा नहीं तो पेपर में क्यों नहीं आई इतना दिन, 15 साल?
तो ये वो लोग ऐसे आरोप लगा रहे हैं।
मैं ये कह रहा हूं कि प्रभु श्री राम, अगर मैंने एज पर एग्रीमेंट काम नहीं किया है और किसी तरीके से मैंने चीटिंग करी है तो प्रभु श्री राम मने पुगे, नहीं तो आराम खोर ये जो इन टाइप उल्टा सीधा सिर्फ चुनाव और हथकंडो बनान कर रहा है, ये भगवान प्रभु वो न पूग, मने पूग पहला। अगर मैंने नीचता करी है, पैसे खाए हैं, पैसे ले लिए, वो चीज मैंने जो कमिटमेंट करी नहीं दी है, तो भगवान प्रभु श्री राम मेरे को पूगे, नहीं तो उनको पूगे जो उल्टा सीधा सिर्फ चुनाव जीतने के लिए काम कर रहे हैं।
क्या होता है पुगे मतलब क्या होता है?
पूगे मतलब सत्यानाश हो जाए घर का उसका, मेरा हो जाए नहीं तो उनका हो जाए,
तो आप मंच से राम जी का नाम लेते हो अपने चुनाव?
जम के उसके सिवाय मेरा श्वास ही नहीं चल सकता।
हाँ। और आपका जब चुनाव होगा उससे पहले मोदी जी रा, रामनवमी मनाएंगे अयोध्या में, तो वो सब भी यहाँ पे मुद्दा बनेगा, तो उस सबसे आप कैसे डील करोगे?
नाम लेना क्या है? निशुंभ शुंभ गर्जनी प्रचंड मुंड खंडनी बने रणे प्रकाशनी भजामि विंध्यावासिनी त्रिशूल मंड धारणिम धरा विधात हारणिम गृहे गृहे निवासनी भजामि विंध्यावासिनी दर दर दुख हारणिम सुतमु विभूति कारणिम विभोक्षोक हारणिम भजामि विंध्यावासिनी लशुतलाल लोचनम लताशनम ब्रह्म प्रदम कपाल शूल धारणी भजामि विंध्यावासिनी करो मुदागदा धरा शिवास्य प्रदायिनी बराभ्राष्टा सुभा भजामि विंध्यावासिनी ऋषिंद्री जामिनी प्रदम त्रिवास्य रूप धारणिम जले थले निवासनी भजामि विंध्यावासिनी विशेष शिष्ट कारणिम विशाल रूप धारणिम माहेधरे विलासनी भजामि विंध्यावासिनी पुरंदरादि वितीश्वरारी वंश खंडिता विशुद्ध बुद्धि कारणिम भजामि विंध्यावासिनी। भारतीय जनता पार्टी रो कोई नेता मारवाड़ में जन्मियोड़ो भगवान राम रे बारे में, देवी रे बारे में, महादेव रे बारे में जिन्हें मंच माते मारहमी आ जावे चर्चा कर ले, मने हरा दे, मैं पूरी जिंदगी उन्हें घर नौकरी करूं। ये टकोसले करते हैं, छुपा करके बात दूसरी करते हैं, शक्ल राम की रखते हैं, अंदर से रावण का काम करते हैं। वो आप राम ही बैठो Karan Singh है नहीं, और चौदह साल रो नहीं, चौदह साल रो जदू बिना माताजी रो राम रे नाम लियो बगैर अन्न ग्रहण नहीं करी हूं। क्या चाहे विदेश गया तो तीन दिन खाना नहीं खाया, उस लेवल का आस्तिक आदमी हूं मैं, धार्मिक आदमी हूं। ये क्या कहते हैं मेरे को? ये मेरे को राम की क्या शिक्षा देंगे? ये तो राम के नाम पर सिर्फ वोट कैसे लिए जा सकते हैं, वो उसकी ही अपनी प्लान करते हैं।
उस वोट मिलता है राम के नाम पे वोट?
हाँ, अरे गुमराह होते हैं लोग, ये तो कुछ भी बोल देते हैं, गुमराह तो होता ही है, क्यों नहीं?
हम्म।
भगवान राम के नाम पर जब आप एकदम से इतना पूरे हिंदुस्तान में बार बार बोलोगे, प्रधानमंत्री लेवल का आदमी बोलता है, भाई आजकल मूल्यों की राजनीति तो बची नहीं ना। बाकी पहले प्रधानमंत्री ऐसे थोड़ी बोल सकता था देश में कि भगवान श्री राम राम में मैंने वोट दे दो, ऐसा थोड़ी होता था। और जमाना चेंज हो गया और जनता उसको एक्सेप्ट कर रही है, तो हम क्या कर सकते हैं?
आज Rahul Gandhi की भी रैली हुई आपके लोकसभा में फलौदी में, तो आपके वहां पे भी मैंने भाषण सुने और Rahul Gandhi भी आए, तो क्या रिस्पांस मिला आप लोगों को?
रिस्पॉन्स आपने देखा होगा कितनी भारी भीड़ आई है, जबरदस्त भीड़ थी।
तो रैली में तो लोग ऐसा कहते हैं कि लाए जाते हैं।
इतना आसान काम नहीं है, तो फिर तो पांच लाख आदमी क्यों नहीं आवे? लाया नहीं जाता। लाने का व्यवस्था तो लोग करते ही हैं, फोन करते हैं, बोलना पड़ता है, तब लोग आते हैं, ये बात तो सही है, पर फॉलोवर होते तभी आता है।
अच्छा ये बताइए कि केंद्रीय जल शक्ति मंत्री 10 साल से सांसद Gajendra Singh शेखावत के खिलाफ Jodhpur के लोग आपको वोट क्यों दें?
बहुत अच्छा क्वेश्चन कर लिया आप। इसलिए दे कि 10 साल में वो मेरे को एक पट्टिका बता दे, एक पट्टिका बता दे 100 रुपए की, 10 साल में पूरे लोकसभा क्षेत्र में कि 100 रुपए का काम मैंने इस जगह जाके ऐसे कराया है। 100 रुपए का मैं कह रहा हूं, 100 रुपए का बार बार आपके चैनल को बताना, उनको जाके पूछना कि 100 रुपए का काम बताओ, वो कौन से काम। जब मैंने पूछना शुरू किया तो उन्हें बुकलेट जारी करी।
हाँ, हम मैंने देखी बुकलेट।
देखिए तो बुकलेट में आपने देखा Jodhpur शहर की तीनों constituency में जीरो काम है, जीरो।
हाँ, कि इतना इतनी सड़कें बनवाई, इतना,
ये सड़कें बनाई तो श्वास ऑक्सीजन भी उन्हीं की है, फिर तो ये ऑक्सीजन पर ले रहे हैं आप में, ये किसकी, उनकी है? कह दो उनकी है, नहीं नहीं कह दो भाई आपकी है ऑक्सीजन। अरे भाई साहब हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, रोडों की, रोड इलेक्ट्रिक लाइन को इलेक्ट्रिफिकेशन करा दिया, उनकी बात नहीं कर रहे हैं। मैंने टॉयलेट बना दिए, मैंने मकान बना दिए, उनकी बात नहीं है। बात आए कि आप आपरे स्तर माते कई बजट लेना आया काम कर, आप जल शक्ति मंत्री हा, आप चाहता तो पूरे मारवाड़ में नहर आ जाती, बात थोड़ों में काम मानता। जो पूरे हिंदुस्तान में काम चल रहा है, सुनो आप, नरेगा चल रही है, अब नरेगा पूरे हिंदुस्तान में चल रही है भाई, एक सरकार की पॉलिसी बन गई, उसमें आपको, आप चाहे आप, आप मंत्री बनो, चाहे मैं मंत्री बनूं, चाहे कोई मंत्री नहीं भी रहे 6 महीना वास्ते, राष्ट्रपति शासन लागेला तो भी नरेगा का काम चलेला, तो भी रेलवे का काम चलेला। आप नई रेल लाया कहीं, कोई एक रेल रो डब्बो भी नहीं लाया कहीं। एम्स रो नाम जो मीराबाई रो नाम करानी चाहो वो तक नहीं करा सकिया, क्यों नयो काम करियो भाई? आप एलिवेटेड रोड की बात आई, 2 बार उद्घाटन कर दियो, आज एलिवेटेड रोड रो पतो नहीं। जोजरी नदी में क्या रिवर फ्रंट डेवलप करोला, और अब क्या अंग्रेज आवेला, टूरिस्ट आवेला, अरे तो कद आवेला था, 10 साल तो पूरा होगा थोड़ा। जब 10 साल में मौको मिली गो, 10 साल में शिखर रो बेटो आवरो और आटे ज्यादा नील न्याल नहीं करिया, तो Jodhpur जनता को अपील करूंगा आप खुद रे बेटा ना जमान देख लो एक बार,
क्या वो Jodhpur के बेटे नहीं है?
सवाल ही नहीं।
अरे दस साल सांसद हैं यहाँ से और वो लगातार यहाँ एक्टिव रहते हैं। लोग कहते हैं बहुत मिलनसार हैं, लोगों से मिलते हैं। यहाँ जो उनके समर्थक हैं उन्होंने ये बताया।
मैंने कब कहा वो नहीं मिलते, मिलते थे पर काम नहीं करते। मैंने कहा आप 10 साल से यहां नहीं रहते, मैंने कब कहा यहीं रहते 10 साल से, तो Jodhpur का बेटा कैसे हो गया? कल मेरा बेटा लंदन पढ़ रहा था 10 साल, लंदन कहाँ रह जाएगा?
तो आप कह रहे हो कि वो बाहरी हैं वो, तो वैभव गहलोत बाहरी है कि नहीं है बाहरी सिरोही, सिरोही के लिए?
100%। वैभव गहलोत, Gajendra Singh शेखावत, अगर मैं मारे पड़ोस रे मानो टाबर तो बाहर निकले के खल्ला मकान में जाओ परो, तो खल्लो पड़ोसी लान पाछो पकड़ा दे। अगर 4 कॉलोनी आगे जातो रहे पाछो आवे टाबर गम जावे वो, या तो 4 कॉलोनी क्रॉस करना है ने, और तो पड़ोस में गियो है।
ऐसा आप इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वो सीकर उनका मूल स्थान है, आप इसलिए कह रहे हैं दूर से आए,
हाँ साहब, हाँ, चार डिस्ट्रिक्ट बीच में पड़े हुए।
चार डिस्ट्रिक्ट बीच में पड़ेगा। ये बताइए कि वो जो बुकलेट जारी हुई तो उसमें उन्होंने अपने बहुत सारे काम गिनाए और आप ये कहते हो कि नहर नहीं ला पाए, तो जब एक केंद्रीय जल शक्ति मंत्री नहर नहीं ला पाए तो आप अगर जीत गए तो आप कहां से ले आएंगे, सांसद कहां से ले आ लेगा नहर?
मैंने कब कहा मैं नहर लाऊंगा?
हाँ
मैंने तो नहीं कहा नहर लाऊंगा। जब थे आप बात सुन लो, मने थे पांच दिन आज जल शक्ति मंत्री दिला दो, पांच दिन में नहर नहीं लाऊं तो मैंने करण सिंह मत कर, पांच दिन ही। पर जब राहुल जी नाराज वो न भले सोनिया जी नाराज वो, बजट में ठोक दूं हटे नहर रो एक दिन पहले दिन ऑर्डर ठोक दूं, पर भली मना, अरे आप पांच साल रह गए यार, कहीं करो आप, आप, आप क्या बनना चाहते हो? सपोज करो मैं एमपी बनना चाहता हूं और मेरे को कल ये जल शक्ति मंत्री बना दे, उसके बाद मैं मेरे क्षेत्र का काम नहीं कर सकूं तो फिर मुझे दूसरी बार वोट मांगने का अधिकार नहीं है। लालू प्रसाद यादव जी बने थे रेल मंत्री, क्या हाल कर दिया बिहार का, कितनी रेलें ले गए। ममता बनर्जी बनी थी, कितनी रेलें ले गई। हमारे यहां का रेल मंत्री है, एक डब्बा नहीं लगा सका। ये जल शक्ति मंत्री जी ये कुछ ला नहीं पाए। आपने खुद बुकलेट पढ़ी है,
जी पढ़िए,
थे बताओ मनु में कहीं विकास करियो बताओ।
और उसमें अपने उन्होंने काम गिनाए, सड़कें, पानी, बिजली।
वापस भाई बात करो यार, जब हवाई लिख देता हवा हमने दी,
तो ऐसे हवा में जो है आप भी तो कह रहे हैं पांच दिन में नहर ले आलूं, पांच दिन में कैसे आ जाती?
ऑर्डर ठोकना पड़े है, ऑर्डर ला रहे अपना पांच दस साल में तो पूरो हुए है। पौधो आज लगावे फल के पांच साल पचे मिले, दस साल पचे मिले, चालीस साल पचे मिले, पर कोई पौधो लगा दे तो फल मिले, या तो पौधे को लगाए।
पौधा लगाना पड़ेगा।
और क्या,
आपका पौधा लग पाएगा Jodhpur में?
हंड्रेड परसेंट लाग रही हो तो वो तो लाग ही गो हमें तो।
कैसे?
जनता जनार्दन को, को बीजेपी का झूठ हम समझाने में कामयाब हो गए और ज्यादा बड़ा काम नहीं किया है। हम ही इसमें सफल रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने दस साल में कुछ काम नहीं किया, सांसद ने तो बिल्कुल ही काम नहीं किया।
एक आरोप जो है आपके विरोधी और लगाते हैं कि गजेंद्र सिंह शेखावत मंत्री रहे, भले दिल्ली की राजनीति की, लेकिन यहाँ के लोगों के सुख दुख में शामिल हुए। Karan Singh Uchiyarda क्या लोगों के सुख दुख में शामिल हुए? वो कहाँ थे इतने सालों तक?
एक मेरे को ऐसा <laughs> बता दे यार, क्या क्वेश्चन पूछ रहे हो, उल्टा ही पूछ रहे हो। ये एक बता दे गजेंद्र सिंह शेखावत, आपके चैनल के माध्यम से मेरा दावा है कि जो पिछले बीस साल में मारवाड़ में आफत आई किसी भी कौम पे और उसमें गजेंद्र सिंह शेखावत का रोल हो मेरी तुलना में दस परसेंट भी, तो मैं राजनीति छोड़ दूं। कोरोना काल आया, फर्स्ट कोरोना काल, ये आप ऊंचा, आप Jodhpur का बेटा सबसे पहले कलेक्टर के पास गया, ग्यारह लाख ग्यारह हजार का चेक अपने पॉकेट से दिया। घर पहुंचा नहीं थे तो एडीएम का फोन आया कि भाई करण सिंह जी रुपये नहीं हुआ कहीं, तो कहीं करना कि खाना में लोग भूखा मर रहा है, आउटर स्कर्ट्स वाला, तो आप खानो कुछ बना सको कहीं। उस समय प्रॉब्लम ही कि खाना बनाने वाला आदमी नहीं मिल रहा था, कुक बग गए थे। आपको पता है आदमी का मार बाप मर जाता तो शमशान में जाने वाला आदमी नहीं मिल रहा था। मैंने मेरे गांव को इकट्ठा किया, धन्यवाद मेरे गांव को, पच्चीस हजार पैकेट दो महीने तक लगातार सरकार ले जाती थी, मैं बना के देता था। सेकंड कोरोना काल आया, आते ही कलेक्टर के पास मैं गया, बोलो कलेक्टर साहब कहीं करना चीज़ है, करना चीज टाइम खराब मत करो, तो ऑक्सीजन सिलेंडर कहीं से ला सको तो लाओ। मुझे कहते हो गर्व होता है कि मैंने मेरे व्यक्तिगत प्रयास से 60 लाख का ऑक्सीजन प्लांट खरीद के और कलेक्टर को सेम डे 30 लाख डीडी एडवांस देखो चिट्ठी पकड़ा दी, 15 दिन बाद में आपके आके यहाँ प्लांट लग जाएगा, जो आज भी टीबी हॉस्पिटल में लगा हुआ है।
चलिए, आप दावा कर रहे हैं कि आप काम करते हैं।
नहीं नहीं, आप सुनो तो सही, पहले बात पूरी सुनो मेरी।
हाँ
आप कह रहे हो वो उनका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, उनका कंट्रीब्यूशन एमपी बन मदद लेने में ही है।
चलिए, मैं उनसे इस पर जवाब लूंगा। मैं ये कह रहा हूं, आप कह रहे हो कि आप यहाँ Gajendra Singh शेखावत से लड़ रहे हो, करण सिंह Gajendra Singh से लड़ रहे हैं, कैसा चुनाव लड़ रहे हैं वो चार तारीख को पता चलेगा। क्या Rahul Gandhi Narendra Modi से लड़ पाएंगे?
Rahul Gandhi Narendra Modi से एक ही तो आदमी लड़ रहा है पूरे देश में, बाकी Narendra Modi के पास लड़ने के लिए छाती जी छप्पन इंच की, एक ही तो आदमी लड़ रहा है। देखो जनता जनार्दन है। महाराणा प्रताप जो लड़ रहे थे दस हजार की सेना के साथ में, सामने के के फौज में पचास हजार सिपाही थे और दो लाख लोग देख रहे थे, वो पत्थर फेंकते ना तो महाराणा प्रताप जीत जाते। अब Rahul Gandhi जी लड़ रहे हैं, बता रहे हैं भाई ये गलत काम कर रहे हैं, लोकतंत्र को खतरा है। देखो सुनो, इलेक्ट्रल बॉन्ड कोई कम घटना है, चंडीगढ़ की घटना कम है क्या? जितने लोग आ रहे हैं ये ईडी की रेड पटकते हैं, ईडी की रेड पटकने के बाद में जैसे बीजेपी में जाता है ईडी की रेडें खत्म हो जाती है। ये क्या नाटक चल रहा है, क्या चल रहा है देश में? शाम को ईडी की रेड पड़ी होती है, सत्तर हजार का घोटाला होता है और शा-, शाम होते होते उसका क्लीन चिट मिल जाती है। ये सब कामों के लिए लड़ कौन रहा है देश में? एक ही तो आदमी लड़ रहा है, उसका नाम Rahul Gandhi है। अब वो तो जनता जनार्दन है, जनता को ही चाहिए कि हमारा तो देश का लोकतंत्र खत्म करना है तो उनकी मर्जी है। बाकी हमारी विपक्षी भूमिका में कमी नहीं है। जब मीडिया में हमने सोचा मीडिया या जनता नहीं समझ पा रही है तो सड़क पर निकल पड़े। कोई माई का लाल पिचहत्तर साल में पैदा हुआ क्या जो छह हजार किलोमीटर पैदल चल-, पैदल चलाओ, पापा दस हजार किलोमीटर गाड़ियों में चलाओ, हुआ कोई देश में ऐसा आदमी? बताओ ना हुआ तो। अब उसके बावजूद जनता नहीं माने तो जनता की मर्जी भाई, हम तो हमारी बात बता सकते हैं। जैसे आज मैं लड़ रहा हूं, लड़ने के बाद में मैं मेरी बात जनता को बता रहा हूं, फिर भी जनता कहे नहीं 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 करण सिंह जी थे रिजेक्ट हो तो रिजेक्ट हो भाई, थोड़ा कर्म धर्म जाने और तो कहीं कर रहा हूं।
हम्म। अच्छा ये बताइए, कुछ लोगों ने आरोप लगाया जो खास करके मंत्री जी के समर्थक हैं, उन्होंने कहा करण सिंह जो है पैसे वाले आदमी है, अरबपति खरबपति आदमी है, भामाशाह है, बड़ी बड़ी गाड़ियों से चलते हैं, जीत गए तो कभी दिखेंगे ही नहीं।
तो इसका तो उत्तर दो उत्तर है इसके। नंबर एक, तो कोई आदमी Jodhpur में पैदा हुआ कोई आदमी मेरे को बता दे कि पिछले बीस साल में करण सिंह हर सुख दुख में Jodhpur में साथी है कि नहीं है। पहला, बड़ी गाड़ी का जहां तक मामला है, बड़ी गाड़ी मैंने तो पच्चीस साल तक तपस्या करके लाई है। मेरा Gajendra Singh से पूछना है, आप उस लैंड क्रूजर की संजीवनी घोटाले वाले लैंड क्रूजर में क्यों घूम रहे हो? आप कहां से लाए हो? आप जिस क्रूजर में घूम रहे हो तो संजीवनी की घोटाले वाली लोगों को, गरीबों को पैसे ठोके लैंड क्रूजर में घूम रहे थे।
मैं तो मैं तो घोटाला करके नहीं लाया हूं, तपस्या तप के लाया हूं, टैक्स देके गाड़ी खरीदी हुई है।
आप संजीवनी घोटाले में उनका आरोप लगाते हो, उनका तो आरोप पत्र या किसी इसमें नाम भी नहीं है।
नहीं कैसे उसका है, उसमें जो एसओजी ने इन्वेस्टिगेशन की है, सारे पैसे, सारे पैसे जो संजीवनी के पैसे इनके मार्फत आए, इनके मार्फत गए हैं, पचास बस सामने इन्वेस्टिगेशन है, हजारों लोग कह रहे हैं। मेरे को कम से कम तीन जगह तो मेरे को घेर लिया, एक गांव में तो मेरे को एमपी के नाम पे घेर लिया कि एमपी हो, अरे मैं क्यों, मैं Gajendra Singh नहीं करण सिंह भाई, मन मत ठोको यार। हाँ, मैं तो मुश्किल से मेरे साथ टीम थी उसे छोड़ाया, फिर लोगों ने कहा भाई ये तो कांग्रेस वाला है, Gajendra Singh बीजेपी वाला है।
आप अब तक चुनाव नहीं लड़े, लेकिन ये बोलने का नेता वाली शैली आपकी एकदम वैसी ही है, एकदम नेताओं टाइप का मामला है। आपका पहला चुनाव ऐसा लगता नहीं देख करके आप लड़ रहे हो।
<laughs> नेता तो क्या है, हम तो सामाजिक कार्यकर्ता है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल, आप गजेंद्र से तो लड़ लोगे, क्या नरेंद्र से लड़ पाओगे? क्योंकि गजेंद्र प्लस Narendra Modi, लोगों ने कहा
करण सिंह ही लड़ पाएगा। करण सिंह को लोकसभा में जनता को भेजने दो, फिर किससे लड़ता हूं बताऊंगा। ये लोकतंत्र को कह रहे हैं ना, एक सौ सैंतालीस सांसद को सस्पेंड करके भेज दो और कुछ भी पा, बिल पास करा दो, किसी के बाप की बपुती नहीं है देश। करण सिंह को लोकतंत्र बचाने के लिए ये ईडी फीडी से तो डरेगा ना फरेगा, गोली खानी पड़ी लोकतंत्र बचाने के लिए, तो ये करण सिंह सीने में खाएगा, सीने में, और लोकतंत्र को बचाऊंगा देश के। धुआं निकाल दूंगा, धुआं इनका लोकसभा में। ये भरोसे भूले कि मर्जी हो जैसे कह दे, मर्जी से बोल दे किसी को, Rahul Gandhi को कुछ भी बोल दो। बाकी इंदिरा गांधी का बेटा जिसने पाकिस्तान को चीर के दो टुकड़े किए हो, राजीव पोता सॉरी राजीव गांधी का बेटा जो आज आप ये युग देख रहे हो, कंप्यूटर युग लाने वाले आदमी को, उसको आप हवा में उड़ा रहे हो। जवाहरलाल नेहरू जी को आप हवा में उड़ा रहे हो। अरे जिस देश में सुई नहीं बनती थी, ये आईआईटी आईआईएम कहां से पैदा हुए हैं, कहां से पैदा हुए? तुमने पैदा किए गया? आप टैक्स दे के आए हो गया? आप तो खुद घर में चाय बनाता आया हो, तो चाय बनाने वाला का बेटा इतना बकवास कर रहा देश में है, और उसके भी उस, उस किसके पोते के लिए कोई अभिशाप है क्या? मेरा बाप देश का प्रधानमंत्री है, मुझे गर्व होना चाहिए। कौन सी बड़ी बात हो गई? शहजादा शहजादा करते तो कौन सा शहजादा है यार? उसके बावजूद वो तो आज भी छह हजार किलोमीटर जनता के लिए पैदल चलता है भाई। वो तो खैर मोटी बातें है, बात कर, अभी बात ज्यादा बोलना ठीक नहीं है, थोड़ा चुनाव पहले जीतने दो, हाँ हाँ।
चुनाव जीतने दें तब बोलेंगे। अच्छा, एक बात बताइए, एक और सवाल बताइए दीजिए चलते चलते कि <clears throat> चुनाव जीतने के बाद बहुत सारे नेता बीजेपी में चले जाते हैं, आप टिके रहेंगे या फिर?
देखो, न तो मेरे को ये बीजेपी फीजेपी न तो पैसों से खरीद सकती है, न पद से खरीद सकती है, न धमकी से डरा सकती है, न गोली से डरा सकती है। अपन दूसरी मिट्टी के बने हुए लोग हैं। दुर्गादास का बेटा हूं, मैंने आपको पहले शुरुआत में बता दिया। देश के लोकतंत्र बचाने में जो भी देश में करना पड़ेगा वो करेंगे। ये बीजेपी फीजेपी, मेरे को तो वसुंधरा ने दो हज़ार चार में ही मंत्री पद ऑफर कर दिया था। Gajendra Singh जी पैदा ही नहीं होते आपके, उसको मैंने ठुकराया था उस समय।
ये आरक्षण के लिए समझौता करने के लिए मैडम ने पौन घंटे तक Jodhpur एयरपोर्ट पे बैठ के मेरा वेट करके मेरे को ऑफर दिया और मैंने ठुकराया और छपा न्यूज़पेपर्स में, मुख्यमंत्री ने प्रलोभन दिया, उचियारड़ा ने ठुकराया। तो मैं तो उस समय था उनतीस साल का, अट्ठाईस साल का।
चलिए, आपने, आपको हम जैसे मैं पहले भी बताता हूँ कि चुनाव में, लोकसभा चुनाव में प्रत्याशियों को पकड़ पाना बड़ा मुश्किल होता है। ये इंटरव्यू जब खत्म हो रहा है तो रात के घड़ी में बारह बज के पचास मिनट हो रहे हैं। ये चुनाव नेताओं के लिए मेहनत का सबब होता है और हमारे जैसे कुछ पत्रकारों के लिए भी मेहनत का सबब होता है, क्योंकि नेता दिन भर प्रचार में व्यस्त रहते हैं, रात में ही मिलते हैं। आपने व्यस्ततम समय में समय निकाला, लल्लनटॉप के दर्शकों के लिए आपने बातचीत की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपको चुनाव लड़ रहे हैं, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you very much.
आपको ये पूरी बातचीत कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। नमस्ते, मेरा नाम अभिनव पांडे है, मेरे साथ कैमरे के पीछे मेरे साथी Mohan कनौजिया है। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।